हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, indian_army रिक्रूटमेंट 2023 वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक निवेदन हो कि वीडियो को आप पूरा कंप्लीट देखते रहिएगा, तभी सभी क्वेश्चन के डाउट आपके क्लियर हो पाएंगे। दोस्तों, indian_army रिक्रूटमेंट बहुत ही जल्द आप सभी के लिए निकल के आ चुका है, यानी कि अभी तक indian_army Agniveer की जो भर्तियां चल रही थी उसके मुताबिक एक indian_army के पदों पर भर्ती निकल के आ चुकी है। बहुत ही बढ़िया पदों पर बम्पर भर्ती निकल के आ चुकी है। कुल कितने पोस्टों पर भर्ती निकाली गई है ये भी आप सभी को बताएंगे। दोस्तों, खुली भर्ती बिल्कुल निकल के आ चुकी है। कैसे फॉर्म को फिल करना होगा, कौन-कौन से कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे, इस भर्ती की इंपॉर्टेंट डेट क्या होने वाली है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन कितनी मांगी है, अप्लाई कैसे करना होगा, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपकी क्या होने वाली है, सारी जानकारी आप सभी को इस वीडियो में देने वाले हैं। दोस्तों, बस वीडियो को आप टोटल कंप्लीट देखते रहिएगा, तभी सभी क्वेश्चन के डाउट आपके क्लियर हो पाएंगे। बिना टाइम को चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आप सभी को बता दें कि indian_army की ऑफिशियल वेबसाइट पर यहाँ पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है, जो कि यहाँ पे आप नोटिफिकेशन में चेक कर पा रहे होंगे। दोस्तों, जो कि यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे परमानेंट, परमानेंट कमीशन यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे टेन प्लस टू, यानी कि technical, technical technical entry scam fifty, यानी कि पचास पदों के लिए अलग-अलग पदों के लिए भर्तियाँ यहाँ पे निकाली गई हैं। एलिजिबिलिटी क्या होने वाली है यहाँ पे आप सभी को बताएंगे कि यहाँ पे तो आपको सबसे पहले बता दें कि दोस्तों ऑल इंडिया के सारे कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट ही आवेदन कर कर पाएंगे। दोस्तों, हम आपको बता दें कि अगर आप अनमैरिड हैं, यानी कि शादी आपकी नहीं हुई है, तभी इस फॉर्म को फिल कर पाएंगे। तभी आपको बता दें कि इस वीडियो को भी आप देखें, नहीं तो आ, कोई भी फ़ायदे की ये वीडियो आप सभी के नहीं है। जो भी कैंडिडेट हैं वो अगर अनमैरिड हैं तो वही ये फॉर्म को Apply कर पाएंगे, यानी कि जिनकी शादी अभी तक नहीं हुई है वही ये फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। एज लिमिट के बारे में आपको बता दें कि यहाँ पे एज लिमिट जो आपकी है तो आप देख पा रहे होंगे जो कि साढ़े सोलह साल से लेकर साढ़े उन्नीस साल के बीच के कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। यानी कि दोस्तों आप सभी को बता दें कि सोलह साल छः महीने से लेकर उन्नीस साल छः मंथ के बीच के कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। एज में छूट भी आप सभी को दी जाएगी, जो कि दो जुलाई, यहाँ पे आप सभी को बता दें कि दो जुलाई के, के आधार पर आपको एज में छूट दी जाएगी। आप सभी को बताएंगे दोस्तों, जो कैंडिडेट दो जुलाई दो हज़ार चार के बीच से एक जुलाई दो हज़ार सात के बीच में है वो कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन बिल्कुल कर पाएंगे। दोस्तों, यहाँ पे आप सभी को बता दें कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन इस भर्ती में क्या मांगी गई है आपकी, यानी कि कितनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है, तो टेन प्लस टू, यानी कि कम से कम अगर आप बारहवीं के पास कैंडिडेट है फिर भी इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। आप सभी को बता दें कि दोस्तों साठ, अगर बारहवीं में आपका साठ परसेंट मार्क्स है फिर भी इस फॉर्म को आवेदन आप कर पाएंगे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ में दोस्तों। और आइए बात कर ली जाए कि इस भर्ती में आ, क्या-क्या आपके डॉक्यूमेंट लगेंगे, कैसे फॉर्म को फिल करना होगा, मेडिकल टेस्ट होगा या एग्जामिनेशन कैसे होगा, किस प्रकार से होगा, सारी जानकारी आप सभी को बताएंगे दोस्तों। यहाँ पे टोटल वैकेंसियों के बारे में आपको बता दें कि यहाँ पे टोटल वैकेंसियाँ आपकी नब्बे पदों पर भर्ती निकाली गई है।
यहाँ पे बता दें आपको कि चार साल के लिए ये भर्ती यानी कि चार वर्ष के लिए ये भर्ती आप सभी के लिए निकाली गई है दोस्तों। और यहाँ पे आप सभी को बता दें कि ट्रेनिंग आपको पाँच वर्ष की यानी कि आपको पाँच वर्ष की ट्रेनिंग भी दी जाएगी दोस्तों। यहाँ पे आप सभी सभी को बता दें कि दोस्तों आपकी सैलरी कितना दी जाएगी। सैलरी तो 2021 के हिसाब से आपको बता दें तो तेरह हज़ार नौ सौ चालीस रुपये आपको सैलरी दी जा रही थी। इसी हिसाब से सैलरी बढ़ाकर आपकी चौंसठ हज़ार छः सौ निन्यानवे रुपये तक कर दी जाएगी दोस्तों। तो यहाँ पे आइए बात कर लीजिए, आपको ले चलते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर और वहीं पे आप सभी को दिखाते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट पर ले चल के वहीं पे आप सभी को दिखाते हैं कि दोस्तों कितनी आपकी सैलरी दी जाएगी, यानी कि कितनी आपको सैलरी दी जाएगी, सारी जानकारी आप सभी को यहीं से देने वाले हैं। बिना टाइम गवाए चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे दोस्तों आप सबसे पहले आपको बता दें कि कोर्स नेम यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, जो कि टेन प्लस टू यानी कि बारहवीं के candidate technical entry scheme T E S के पदों पर भर्ती निकाली गई। टोटल और टोटल फिफ्टीन पदों पर अलग अलग पदों पर भर्तियाँ निकाली गई हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि जनवरी 2024 की ये भर्ती होने वाली है। तो यहाँ पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन में 24 यानी कि 2024 के मुताबिक के जो ये फार्म भरे जा रहे हैं वो भरे जा रहे हैं। सैलरी तो आपको बता ही दिए दोस्तों, जो कि तेरह हज़ार नौ सौ साठ रुपये से लेकर चौंसठ हज़ार चौंसठ हज़ार छः सौ निन्यानवे तक आपकी सैलरी इस भर्ती में दी जाएगी दोस्तों, जो कि आपकी सातवें वेतन के आधार पर सैलरी बढ़ा दी जाएगी। एजुकेशन क्वालिफिकेशन तो आपको बता ही दिया कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपकी सिंपल और सिंपल दसवीं और बारहवीं के पास कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। सिंपल सा आपके पास साठ परसेंट मार्क्स आपके होने चाहिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ में। और दोस्तों यहाँ पे आप सभी को बता दें कि इस भर्ती में फॉर्म को कैसे अप्लाई करना होगा, इस भर्ती में क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगने वाले हैं, तो यहाँ पे आइए आप सभी को बता दी जाए। Who can apply, यहाँ पे ऑल इंडिया के सारे कैंडिडेट और ऑनलाइन माध्यम से ही इस, इस फॉर्म को बिल्कुल अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पे आपको बता दें कि ये भर्ती जो निकाली गई इसमें क्या-क्या दस्तावेज आपके लगने वाले हैं, तो फोटोग्राफ यानी कि photo and signature, photo and signature light colour background photo आपके पास होना चाहिए। पहले सबसे पहले आपको बता दें कि पासपोर्ट साइज फोटो आपके पास होना चाहिए। सिग्नेचर के यहाँ पे आप सभी का सिग्नेचर भी होना चाहिए। और दोस्तों यहाँ पे आप सभी को आइए बात यहाँ पे बताएंगे कि इस ये जो भर्ती निकाली गई इसमें आप सभी के लिए सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होगा। तो सिलेक्शन यहाँ पे रिटन एग्जाम यहाँ पे बिल्कुल लिखित परीक्षा आपकी होने वाली है, लिखित परीक्षा बिल्कुल होगी दोस्तों। और यहाँ पे आइए आप सभी को बता दी जाए कि ये जो भर्ती निकाली गई इसमें इंपॉर्टेंट डेट यानी कि ज़रूरी तारीख क्या होने वाली है, तो आपको यहाँ पे बता दी जाए। तो इंपॉर्टेंट डेट यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि स्टार्टिंग डेट एक जून 2023 है, लास्ट डेट यहाँ पे 30 जून 2023 निर्धारित की गई है। एडमिट कार्ड यहाँ पे एग्जाम डेट की कोई भी जानकारी अभी तक नहीं मिली है। जैसे ही कुछ भी जानकारी मिलेगी तो हम आप सभी को वीडियो के माध्यम से सबसे पहले बताएंगे।
एप्लीकेशन फॉर्म फीस के बारे में आपको बता दें कि आल कैटेगरी के किसी भी कैंडिडेट के लिए यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ीस बिल्कुल भी नहीं लगेगी, बिल्कुल भी फ्री है। यानी कि जनरल से लेकर एससी एसटी तक सारे कैंडिडेटों के लिए यहाँ पे फ़ीस बिल्कुल फ्री है। और यहाँ पे आइए बात कर लीजिए, ये जो भर्ती निकाली गई है इसकी जॉब लोकेशन क्या होने वाली है। तो ऑल इंडिया के सारे कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। ऑल इंडिया के किसी भी कोने में आपकी जॉब कहीं भी लग जाएगी। यहाँ पे आइए बात कर लीजिए एज लिमिट के बारे में, तो आप देख पा रहे होंगे जो कि मिनिमम एज 16 वर्ष यानी कि 16 वर्ष यानी कि 16 ईयर 6 मंथ यानी कि 16 वर्ष 6 महीने, और मैक्सिमम एज यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे 19 ईयर 6 मंथ यानी कि 19 वर्ष 6 मंथ के बीच के कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। यहाँ पे काउंटिंग के हिसाब से आपको बताएंगे तो आप देख पा रहे होंगे जो कि 2 जुलाई 2004 से लेकर 1 जनवरी 2007 के बीच के कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। एज में छूट भी आप सभी को दी जाएगी, जो कि S C S T candidate को 5 वर्ष का छूट और ओबीसी कैंडिडेट को बिल्कुल 3 वर्ष का छूट दिया जाएगा। दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर जो भी नए कैंडिडेट हैं चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबा लें। जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए और जहाँ कहीं भी इस भर्ती में कुछ भी ना समझ में आई तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, हम आप सभी को रिप्लाई करके ज़रूर बताएंगे। दोस्तों यहाँ पे आप सभी को दिखा दें कि ये जो भर्ती निकाली गई है ये बहुत ही बम्पर पदों पर भर्ती निकाली गई है। आप नोटिफिकेशन भी चेक कर पाएंगे। दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो आप सभी को पसंद आएगी, तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। एक ज़रूरी बात आप सभी को और बता दें कि आप किस राज्य और ज़िले से बिलोंग करते हैं, आप अपने राज्य और ज़िले का नाम कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए। हम आप सभी के लिए कोई भी जैसे ही आप सभी के लिए कोई भी नई भर्ती आपके राज्य और ज़िले से कोई भी नई भर्ती निकल के आएगी तो हम आप सभी को नोटिफिकेशन के माध्यम से, वीडियो के माध्यम से आप सभी के पास सबसे पहले पहुंचा सकें। आप चैनल को सब्सक्राइब करके और नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबाए रहेंगे तो आपके पास नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचेगा। तो आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।